Dear Students, मैं दुलाचंदा स्वागत करता हूँ आप से भी का Class 5, Subject Math Chapter 4 है Exercise 16 को आज हम लोग Complete करेंगे मैं पहले बतला दूँ कि Exercise 16 मैं सबसे पहले इसका वीडियो बनाया था और ये बना हुआ है तो उसमें सिर्फ एक Question बच गया था Question No.13 अगर ये बन जाता है तो Exercise Complete हो जाएगा तो Exercise 17 में जो है उसमें 17 Question दिया हूआ है तो अगर उतना सारा Question एक वीडियो में मैं अगर डालता हूँ तो काफी लंबा वीडियो बन जाएगा इसलिए Exercise 16 में मैं कुछ Question Exercise 17 का भी इसमें बना दूँगा Exercise 17 में जो Question बच जाएगा उसका Part 2 एक और वीडियो में बना दूँगा जिसमें Exercise 17 Complete हो जाएगा तो आए हम लोग Exercise 16 का Question No.13 complete करते हैं यहाँ पर दिया हूआ है Find the Dividend One Divisor 2018 Cosent 1403 1403 and Reminder 906 यहाँ पर चार चीज़े दिया हूआ है आप लोग इस पर ध्यान दिजिए Divide में चार चीज़े होती है Dividen होता है, Divisor होता है, Consent होता है और Reminder होता है तो यहाँ चार चीज़े दिये हुई है तो जिसमें से तीन चीज़ों की Value दिया हूआ है और एक चीज Find करने के लिए बोल रहा है इसको निकालना है तो इसको निकालने के लिए एक आप लोग अगर इसको नहीं जानते हैं तो मैं एक छोटा सा आपको एक्जामपल दिखा देता हूँ ज्यादतर बच्चे जानते होंगे लेकिन कई इसे बच्चे होते हैं जो नहीं जानते हैं तो यहाँ पर मैं छोटा सा एक दिखा देता हूँ जिसके सपोज मान लेजे कि हम 9 को 9 9 को 2 से डिवाइड कर देते हैं इसको 2 से डिवाइड कर देते हैं इसलिए डिवाइजर इसका नाम हो गया इसका नाम देते हैं डिवाइजर यह हो गया डिवाइजर और इसको बोला जाता है डिवाइड इन इसी को निकलना तो डिवाइड इन यह हो गया डिवाइड इन और इसको बोलते हैं कॉसेंट यह कॉसेंट हो गया उसके बाद यह जो बच जाता है या फिर कभी कभी नहीं भी बचता है जब डिवाइड पूरी तरह कड़ जाएगा तो यहाँ पे नहीं बचेगा और जो बचता है वो हो जाता है रिमाइंडर यह रिमाइंडर हो गया तो इस तरह से आप लोग को याद रखना है कि इतनी सारी चीजे होता है अब यहाँ पे निकालने के लिए क्या कहा रहा है जो डिवाइडन है यह क्या कर सकते हैं और इस तरह से जैसे की 2 हो गया अगर इसको हम solve करते हैं पहले यह मल्टिप्ला हो जागा आप लोग एक board mask का rules पढ़े होंगे जिसमें बतला जाता है कि multiply पहले होता है और plus जो होता है वो बाद में होता है तो पहले हम इसको कर लेते हैं 4, 2, 2, 8 हो गया, plus 1 तो 8 plus 1 equal to 9 यह हमको divided equal यह मिल गया तो इस तरह का यह दिया हुआ है तो इसी तरह से हम इसको बनाएंगे तो यह फर्मूला इसमें आप लोगों के book में दिया होगा तो यहाँ पे हम फर्मूला लिख लेते हैं divided हमको निकलना है तो divided का फर्मूला क्या होगा तो इस पर हम इसको बैठा देते हैं आपको आसाने से इसका answer मिल जागा तो divisor क्या दिया हो है, divisor है ये 2018 into 1403 plus 906 इसको इसको मुल्टिप्लाइ करने पर क्या आता है, इसको मुल्टिप्लाइ कर करते हैं, तो ये आ जाएगा 28, 31 254 plus 906, और इसको गर प्लस करते हैं, तो हमको इसका आंसर मिल जाएगा 28 32 160, ये इसका आंसर हो जाएगा और यहां पर एक्सरसाइज 16 complete हो जाता है, इसके पहले का जो वीडियो जो बना हुआ है, अगर आप लोगो को खोजने में दिक्कत होता है, तो मैं इस वीडियो के description box में उन सारी वीडियो का links डाल दूँगा, आप आसानी से उसको देख सकते हैं और उसमें divide किस तरह से बनाया जाता है, जो अंदाजा लेकर बनाया जाता है, तो उस तरह का जो उसमें बतलाया गया है, सारा बना बना कर दिखाया गया है इसलिए अगर उस वीडियो का आप लोग देखते हैं तो divide बनाने के लिए आप लोग को आसान हो जाएगा तो हम लोग अब exercise 16 में चलते हैं यह हम लोग आ चुके हैं exercise 16, यह class 5 कम्यत है और actually मैं इसको already बना के दिया हुआ हूँ, इसके पीछे कारण है कि exercise 16 में बड़ा बड़ा divide दिया हुआ है यहां भी बड़ा divide दिया हुआ है और इसको अगर मैं एक एक करके बना के दिखाऊं तो काफी समय लगएगा एक वीडियो में आपको दो से ज्यादा question बनने वाला नहीं है या फिर वीडियो काफी लंबा जाएगा फिर काफी लंबर वीडियो जो होता है उसको बच्चे देखना पसंद ने करते हैं या कोई भी देखना पसंद ने करता है या फिर उसको जो है speed करके लोग देखते है तो इसलिए मैं already बना दिया हूँ यहां पर देख रहे है question number one the product of two number is दो number को multiply करके इतना लाया गया तो इसका answer यह है if one of the product number is 712 अगर उसमें से एक number 712 है तो दूसरा number खोजी find the other तो इसमें कुछ करना नहीं है directly इसको divide करना है इस number से इसको divide कर देना है और यह इसका answer आजागा तो इसका answer यह है 2135 यह जो है उसके बाद question number two यह है question number two यहां पर यहां पर क्या बतला रहा है रूची divided इतना by a number and obtain 429 रूची जो है इतना बड़ा number को divide करती है और उसका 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 यह ले के आती है what was the divisor तो फिर divisor क्या होगा तो divisor और constant में relation क्या होता है उन दोनों को multiply करते हैं अगर यह इधर है तो यह आएगा और यह इधर है तो यह आएगा तो इसको आप divisor बना दिये तो क्या divisor था वो पता चल जाएगा तो इसको यहां पर divisor बना के इसको divide कर दिया है और इसका answer जो आया है यह तो यह ही इसका answer है 9657 यह इसका answer है तो इसको आप बना सकते हैं आप यहां से बना सकते हैं लेकिन आप इसको बिना देके भी बनाएंगे तो आपको ज़्यादा फाइदा होगा क्योंकि सिर्फ छापने से आप सीखने सकते हैं तो सिखने के लिए आप लोग को बतला दियें कि आप exercise 16 में आप लोगों को बना कर में दिखाया हूं कि किस तरह से बनाया जाता है और जब आप सिख जाएंगे तो फिर आप आसानी से बना सकते हैं उसके बाद question number 3 में हम लोग आते हैं यह question number 3 और इसमें क्या कह रहा है यह इ इतना persons इतने लोग visited a Jew इतने लोग जो है जू देखने के लिए जाते हैं कि लिए घर 257 डेज इतना लोग जो है इतने दिनों में जाते हैं how many persons visited the Jew each day तो एक दिन में कितना गया तो इस नमबर को अगर इस नमबर से डिवाइट कर देते हैं तो एक दिन में कितने लोग वहाँ पे गये वो निकल लियागा तो यहाँ पे क्या हुआ है डिवाइट क्या हुआ है तो इसका answer जो है यह आया हुआ है 6,495 तो यह इसका answer है question number 4 में आप देखते है a dealer booked 125 cars for rupees इतना जो दियावा है एक dealer है एक बेपारी है वह 125 car को book कर लेता है तो इतना रुपिया देकर book करता है 125 car what did he pay for booking one car तो उसका एक car को book करने के लिए कितने पैसा लगा तो इस नमर से इस नमर को अगर divide करते हैं तो हमको मिल जागा कि एक car के लिए उसने कितना पैसा दिया book करने के लिए तो यहाँ पे divide किया हुआ है और यह answer इसका आया हुआ है 53,103 एक car के लिए उसने इतना पैसा दिया यह answer है तो यहाँ पे आप लोग यहाँ से तो बना सकते हैं लेकिन आप इसको revise जरूर कीजिएगा क्योंकि बड़ा divide बनाने में काफी गलतिया होती है बच्चे काफी गलति करते हैं अब हम लोग question number 5 की ओर चलते हैं हम लोग आ च for Prime Minister Relief Fund एक विद्याले में एक स्कूल में Class 5 के बच्चों से बराबर बराबर रुप्य लिएगे और वो रुप्य टोटल इतने हुए उसको अब प्रधान मंत्री Relief Fund के लिए लिया गया है प्रधान मंत्री राहत को उसको बला जाता है उसके लिए लिया गया है इतना इसको बनाया हुआ है यहां पर इसको डिवाइट करने पर यह नमबर आ जाता है मतलब इतना रुप्य एक स्टूट्य जमा किया यहां पर रुपीज में दिखाया गया है और यह अंसर है question number 6 में एक company collected इतना रुप्य यह जो नमर दिया हुआ है from its shareholders एक company जो है जमा कर उसके पास इतना रुप्य आ जाता है shareholders का company जो अपना shares बेचती है तो उसको कई लोग उसके share को खरीते हैं और उसमें पैसा लगाते हैं तो उसके पास अब इतना रुप्य आ गया है सारे shareholder का जो पैसा लगा हुआ है इसमें if the value of each share is 250 अगर एक share का कीमत 250 रुप्या है how many shares were issued तो फिर कितने shares बेचे गए हैं मतलब या खरीदे गए हैं shareholder ने कितने सारे खिड़ दे हैं तो इसका अगर इस number इस number से जो share का कीमत है और जो रुप्या total collect हुआ है इस number को अगर हम divide देते हैं तो हमारा answer आ जाया कि इतने shares बेचे गए हैं तो यहाँ पर divide दिया हुआ है और इसका answer यह है 38,954 यह जो है इतने shares अभी issue हुए है तो यह इसका answer है अब हम लोग question number 7 पे आते हैं यह question number 7 और यह काफी लंबा question है इसको थोड़ा ठीक से पढ़ना होगा और समझना होगा in a book store there are यह जो नमर दिया है इतना books एक book store में जहाँ पर book जमा रखा जाता है एक ऐसा store है और वहाँ पर इतने सारे book है यहाँ पर जो नमर दिया है इतना सारा book है the books are kept in almiras और यह सारे books को जो है almira में रखा गया है almari में each almira has a capacity of holding 803 books सभी almiray में मतलब एक almira में यह 803 किताब रखने की capacity है उसमें इतना book रह सकता है एक almira में how many almiras are required to keep the books तो फिर इतने सारे book को रखने के लिए कितने almira चाहिए तो जो सारा book का जो number है यह book का total number और एक almira में जितना लेता है उससे हम अगर divide कर देते हैं तो पता चल जागा कि कितने almiras की आवसकता पड़ेगी तो यहाँ पर divide दिया हुआ है और यह complete किया हुआ है यहाँ पर तो यहाँ पर इसका answer आ गया है 1995 तो 1995 अल्मीराज की आवसकता पड़ेगी 1995 अल्मीराज यह answer है इसका question number 8 तो हम लोग यहाँ पर आते हैं तो question number 8 में यह छोटा question है आसानी से हम लोगों समझ में आ जागा तो इतना apples apples की संख्या यह है इतना apples दिया हुआ है are packed equally in 208 boxes इतना apple को इतना save को इतने boxes में equally बराबर बराबर pack करना है how many apples are there in a box तो एक बक्से में कितना apple हमको डालना पड़ेगा कितना उसमें आएगा तो यहाँ पर इसको इस number को इस box से divide कर देते हैं जितने box की संख्या है उससे divide कर देते हैं तो एक box में कितने apple आएगा वो हमको मिल जाएगा तो यहाँ divide किया हुआ है और एक box में 325 apples आ रहा है 325 apples यह इसका answer है और इस वीडियो में हम इसको यहीं तक complete करेंगे इसके आगे का question बनाने के लिए हम लोग दूसरी वीडियो में चलेंगे यह exercise 17 का part 1 वीडियो है और part 2 वीडियो इसके आगे में दूँगा उसमें आप लोगों को question number 9 से 17 तक complete रहेगा अगर आप लोगों को हमारी वीडियो से मदद मिल रहा है ता आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक इसी तरह का और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को subscribe किजिए अपने दोस्तों के साथ share किजिए इसके आगे का question पढ़ने के लिए हम लोग next वीडियो में चलेंगे तो आई हम लोग next वीडियो में चलते हैं